Hi guys, you most welcome. आज हम NST Report लेकर आए हैं। एनएसटी यानी कि नॉन स्ट्रेस टेस्ट, यह थर्ड ट्राइमेस्टर में किया जाता है। इसके थ्रू फीटस का हार्ट रेट चेकअप किया जाता है, जिसमें उसकी heart rate, movement and oxygen balance देखा जाता है। टेस्ट में फीटस की एक्टिविटी देखी जाती है गाइस। इस टेस्ट के माध्यम से हम फीटस पर होने वाले प्रॉब्लम्स को देख सकते हैं एंड पेशेंट को जल्द ही डिलीवरी करानी पड़ती है ताकि बेबी पर कोई प्रेशर न पड़े। गाइस, इस टेस्ट में दो लाइनिंग दिखाई गई हैं। ऊपर वाली लाइन फीटस की हार्ट रेट को एंड नीचे वाली लाइन यूटेराइन कंट्रैक्शन को दिखाती है। गाइस, जब कंट्रैक्शन आता है उस टाइम फीटस की हार्ट रेट लगभग 15 बीट्स पर मिनट बढ़ जाती है या घट जाती है, जो लगभग 15 सेकेंड के ड्यूरेशन तक होती है। ये नॉर्मल कंडीशन है। अगर 15 सेकेंड से अधिक ड्यूरेशन हो या लंबे टाइम तक हार्ट बीट ज़्यादा बढ़ी हो, 15 बीट से अधिक हो, तो भी यह एक प्रॉब्लम का संकेत हो सकता है। यदि हार्ट रेट पिक मोड में जा रहा है तो उसे एसिलरेशन बोलते हैं, और यही अगर हार्ट रेट नीचे आ रहा है बॉटम की साइड में तो उसे डी एसिलरेशन बोलते हैं। अगर ये लॉन्ग टाइम तक है तो ये रिस्क का फैक्टर हो सकता है। गाइस, अगर इस प्रकार से रिपोर्ट्स में दिखाता है कि हार्ट रेट कभी पिक पर जा रही है, कभी बॉटम पर आ रही है, नॉर्मल तरीके से दिखाई नहीं दे रही है, कभी ज़्यादा बढ़ जा रही है, कभी ज़्यादा कम हो जा रही है, तो यह एक रिस्क का फैक्टर हो सकता है। हमें पेशेंट को तुरंत इसके बारे में सूचित कर कर सिजेरियन की सलाह देनी पड़ती है।